हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करूंगा आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, और ठीक ठाक तो होंगे ही, क्यों ना हो, क्योंकि आपने हमें फॉलो जो कर रखा है और हम आपको जो डेली बेसिस पे रिकमेंडेशंस दे रहे हैं nifty में, bank nifty में, इसके अलावा स्टॉक्स में, उसे डेली बेसिस पे आप पैसा बना भी रहे हैं। और जैसे कि आपको पता है कि इस पूरे वीक में मैंने जैसे जो आपसे कमिटमेंट करा था कि दिवाली का वीक है और दिवाली पे मैं आपको पैसा कमा के दूंगा, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और कल भी हमने nifty में, आईसीआईसीआई बैंक में आपको पैसा कमा के दिया, और आज भी दोस्तों खरीदवा के भी पैसा कमा के दिया और बिकवा के भी पैसा कमा के दिया। यानी कि nifty को खरीदा भी हमने, उसमें भी पैसा आया, बेच के भी चले, उसमें भी दोस्तों हमें थोड़ा बहुत पैसा देखने को मिला। तो आज कैसा था मार्केट, किस तरीके से मार्केट में बाइंग मनी, आगे बाजार कहां तक जा सकता है, किस तरीके की स्ट्रेटेजी का आप आने वाले ट्रेडिंग डेज में यूज कर सकते हैं, वो सारी चीजें मैं आज की वीडियो में बताना चाहूंगा। तो वीडियो आज की काफी स्पेशल है, इसको शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को अगर आपने हमारे सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे पीछे स्क्रीन देख रहे हैं और स्क्रीन पे दिख रहे हैं दोस्तों आपको nifty का चार्ट। और पहले तो जल्दी से बात कर लेते हैं आज की। और आज हुआ एक बड़ा गैप डाउन, और इस गैप डाउन पे एक पैटर्न बना था जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, नीचे आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट जरूर करिएगा, जिसका जवाब सही होगा तो उसको हमारी तरफ से दिवाली पे गिफ्ट मिलेगा। तो मैं इस गैप का नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि हमने काफी बार बताया है कि जो रेजिस्टेंस और सपोर्ट पे गैप बनता है उसमें मार्केट में वन साइडेड तेजी देखने को मिलती है। तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर लीजिएगा और आपको हमारा रिप्लाई आ जाएगा, और अगर आप विनर होंगे तो आपको हमारी तरफ से दिवाली पे गिफ्ट मिलने वाला है। तो अब बेसिकली ये तो ठीक है कि एक पैटर्न फॉर्म हुआ था और इस पैटर्न की वजह से बाजार में तेजी आई, बट एक्चुअल में यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल भी था, वो रेजिस्टेंस भी यहाँ पे पूरी तरीके से ब्रेक हुआ। और लास्ट कैंडल जो देख रहे हैं वो एक बुलिश कैंडल थी। चलो मैं क्या करता हूं, इसको थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देता हूं, थोड़ा सा क्लैरिटी इसमें ज्यादा मिल जाएगी आपको। तो ये देखेंगे, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है और रेजिस्टेंस पे ही बोल दिया था कि भाई बाय करके चलो। और बाय हमने कितने पे कराया था आपको, सत्रह हजार चार सौ पैंसठ रुपए, चार सौ साठ रुपए के आसपास, कि सत्रह चार सौ साठ पे आप इसे बाय करके चल सकते हैं। यहाँ पे हमने एक मैसेज आपको किया था, तो मैसेज मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ अपने Telegram Channel पे, क्योंकि Telegram Channel जो हमारा एक ऐसा चैनल है जिसमें हम आपको कुछ ना कुछ सपोर्ट करते रहते हैं। तो ये हमारा पब्लिक चैनल है, पब्लिक चैनल पे हमने लिख दिया था कि nifty का रेजिस्टेंस सत्रह हजार चार सौ साठ के आसपास चल रहा था। और प्राइवेट Telegram Channel है जो हम अपने कोर्स के स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करते हैं, वहां पे तो हमने लिख दिया था कि भाई nifty रेजिस्टेंस है, डे लो के एसएल से बाय बन सकती है इंट्राडे के लिए। ये मैंने मैसेज करा था। और उस टाइम करंट मार्केट प्राइस चल रहा था 17,460, कितना चल रहा था, 17,460। एसएल दिया था मैंने आपको 17,434 का। कितने पॉइंट का एसएल हो गया, सिर्फ 26 पॉइंट के एसएल से हमने आपको क्या करा था, nifty बाय करा दिया था और वहां से nifty कितना गया, कितने पॉइंट्स बढ़ा, वहां से nifty में कुछ 50-60 पॉइंट के आसपास की तेजी देखने को मिली। तो 20-25 पॉइंट के एसएल से हमने आपको 50-60 पॉइंट्स nifty में दिलवा दिए। ठीक है, प्रॉफिट छोटा था बट हमने उसे बुक भी करा दिया था। तो प्रॉफिट छोटे-छोटे लेने भी सीखने पड़ते हैं कई बार, क्योंकि बाजार में अगर ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगी तो फिलहाल आपको छोटे-छोटे से ही काम चलाना पड़ेगा। बट जब क्वांटिटी ज़्यादा होती है, जब आपको पता है कि आपका एसएल कम है और उस केस में आपको पता है कि नुकसान कम है, तो वहां पे आप क्वांटिटी ऐड करते हैं। तो आपका जो बड़ा प्रॉफिट आता है एक लॉट में, वो आप क्वांटिटी में कर लेते हैं तो वो प्रॉफिट आपको उसमें मिल जाता है। तो जल्दी से जाएंगे और nifty के चार्ट पे इसको समझेंगे। अब nifty हमने क्या करा, इसको बाय कराया। बाय कराने के बाद क्या हुआ, इसके बाद इसमें हाई बना और हाई पे हमने क्या करा, एग्जिट कराया। एक्चुअल में nifty का हाई मैं आपको बता देता हूँ, nifty का हाई जो बना था वो बना था सत्रह हजार पाँच सौ सत्ताईस रुपए का, पाँच सौ तीस का मान के चलिए। तो जहां से बोला था वहां से आप मान के चलिए सेवेंटी एट्टी पॉइंट्स की तेजी देखने को मिल गई थी। अब उसके बाद हमने क्या करा, हमने 30 मिनट का चार्ट देखा। अब यहाँ पे क्या आता है, टाइम फ्रेम का कॉम्बिनेशन आता है, इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ अभी थोड़ी देर में। अब 30 मिनट के चार्ट पे जाएंगे तो 30 मिनट के चार्ट पे हमें यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ जिसको बोलते हैं इवनिंग स्टार। इवनिंग स्टार। अब देखो ये सारा जो खेला है वो किसका है, कैंडलस्टिक का और सपोर्ट और रेजिस्टेंस का। रेजिस्टेंस के ऊपर खरीदा और दूसरा इवनिंग स्टार बना, तो इवनिंग स्टार के हिसाब से हमने आपको बाय कर, अ, सेल कराया, माफ कीजिएगा यहाँ पे। और इसके बाद इसमें सत्रह हजार चार सौ तरतालीस, चार सौ चालीस का मान के चलिए लो भी बना, तो वहां से 40-50 पॉइंट्स हमें बेच कर भी मिले। तो ये तो एक हो गई स्ट्रेटेजी कि भैया हमने छोटे, हमने थोड़ा मोटा छोटा मोटा प्रॉफिट कर लिया। बट कुछ और चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगा, वो ये है कि अभी जो बाजार है, nifty का मार्केट जो है, यानी कि अगर हम इंडेक्स की बात करें तो वो हो सकता है आने वाले टाइम पे बुलिश रहे। रीजन उसका क्या है, नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस की बात कर रहा हूं मैं आपको, वो ये है क्योंकि अभी ये चल रहा है रेजिस्टेंस के ऊपर और इसमें गैप स्ट्रेटेजी है जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखने वाले हैं, तो वो भी है। और मुझे लग रहा है कि बाजार थोड़ा तेज रहेगा और पहला जो टारगेट है मेरा मार्केट को लेके, यानी कि nifty को लेके, वो है 17,600 के आसपास का। तो मुझे लग रहा है 17,600 तक तो एक बार nifty टच कर सकती है। बट बाइंग सेलिंग की जो रिकमेंडेशंस आएगी वो मिलेगी आपको कहाँ पे, हमारे Telegram Channel पे। तो अगर आपने हमारा Telegram Channel, फ्री वाला Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है Telegram Channel का, उसको सबसे पहले आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उससे आपको डेली बेसिस पे बेनिफिट हो रहा है और मैं चाहता हूं कि ये बेनिफिट आपको कंटिन्यू बेसिस पे होते रहे। तो आप क्या कर सकते हैं, 17,600 के लिए भी आप क्या कर सकते हैं, nifty को बाइंग करके चल सकते हैं। बट रिकमेंडेशंस आपको कहाँ मिलेगी, हमारे Telegram Channel पे कंफर्मेशंस मिल जाएगी और हो सकता है मैं आपको कोई स्टॉप लॉस भी रिकमेंड कर दूं वहां पे। अब एक चीज और है nifty के बारे में बताने वाला हूं वो, हालांकि इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूं, बट आपको ट्रेलर आपको यहाँ पे दे देता हूं। अब वो ट्रेलर क्या है, वो है वीकली चार्ट पे। वीकली चार्ट पे जाते हैं, इसको समझते हैं। आप देख रहे हैं कि ये nifty जो है एक अप ट्रेंड में चल रहा था। इससे पहले जो nifty में तेजी आई थी सीधा लगातार ऊपर गया कोविड टाइम पे, और उसके बाद यहां पे क्या हुआ, कंसोलिडेट हुआ, राइट। ये क्या है, nifty में कंसोलिडेशन फेज था।
अब यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हुआ है, इस पैटर्न का नाम क्या है वो चलो मैं आपको बता देता हूँ, उसका मैं आपको सस्पेंस में नहीं रखना चाहता। वो है फ्लैग पैटर्न। ये क्या है? Flag pattern. फ्लैग आपको पता है ना क्या होता है, और फ्लैग के बाद इसका ब्रेकआउट पहले देखने को मिला था, अब मार्केट फिर से नीचे आई, अब यहां पे पुल बैक देखने को मिला है। किसमें? फ्लैग में पुल बैक, फ्लैग में पुल बैक देखने को मिला है। एक लेवल आपको दूं nifty का, आप हंसेंगे, हो सकता है आप कहेंगे यार क्या बात कर रहा है, बट ऐसा होगा। अगर nifty 17,600 के ऊपर, ये देखो मैं आपको लॉन्ग टर्म के लिए बता रहा हूँ, ये नहीं कि आप कॉल खरीद लो, क्योंकि कैश में तो काम होता ही नहीं nifty में। हाँ, इस एक स्ट्रेटेजी आपको बताऊंगा जो आप क्या कर सकते हैं, इसके ईटीएफ ले सकते हैं। किसके? nifty के। अगर 17,600 ब्रेक करती है nifty, 17,600 ब्रेक करती है nifty, तो nifty जाएगी कितना? इक्कीस हजार रुपये। आ यार ये फिर लॉन्ग टर्म वाला सीन है, ये वो मतलब साल डेढ़ साल दो साल लग सकते हैं इसमें, हो सकते हैं छः महीने, छः महीने तो नहीं लगेंगे, डेढ़ साल दो साल लग जाएंगे इसमें। इक्कीस हज़ार, सत्रह छः सौ के ऊपर कंसोलिडेट करे, सात सौ आठ सौ ऐसे जाती है, तो फिर ये इक्कीस हज़ार तक जाएगी nifty. तो उस केस में आपको क्या करना है, फिर ईटीएफ लेने हैं। किसके लेने हैं? nifty के। ये नहीं कि कॉल खरीद लीजिए मैंने तो। अब भाई एक्सपायरी दो तीन महीने की होती है ना, एक महीने की दो महीने की एक्सपायरी होती है, दो साल वाली एक्सपायरी की कॉल तो नहीं ले सकते ना। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, nifty के ईटीएफ खरीदेंगे। बट वो मैं आपको इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाने वाला हूँ, वो छोड़ दीजिए अभी इसको, वो ये तो एक ट्रेलर है, टीजर है ये तो, वो मैं आपको बताऊंगा जब मैं इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। और अगर आप वो वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। चलो nifty की तो हो गई बहुत ज़्यादा बातें, अब आते हैं सीधा किसमें, bank nifty के चार्ट पे। अब bank nifty का चार्ट देख लेते हैं यहाँ पे। अब bank nifty का चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो bank nifty क्या कह रहा है आपको, पहले इसको भी समझेंगे, क्योंकि bank nifty में भी काफी लोग, मैं भी खुद ट्रेड करता हूँ, आप लोग भी bank nifty भी ट्रेड करते होंगे। तो bank nifty तो देखो अभी कोई पैटर्न नहीं बना रहा। इससे पहले भी हमने बताया था कि भैया बाजार जो है यहाँ पे क्या कर रहा है, रेजिस्टेंस ले रहा है और इसके साथ फॉलिंग वेज है। उसके बाद तो bank nifty उठ गया, बहुत अच्छी तेजी bank nifty में देखने को मिली, बट अभी bank nifty में कोई खास लेवल नहीं है, अभी bank nifty में कोई खास लेवल नहीं है, बट हाँ कोई पैटर्न बनेगा तो मैं रिकमेंड कर दूंगा। देखो हमारा मतलब कि हम मार्केट में काम करते हैं, क्यों करते हैं, हम करते हैं पैसे के लिए। भाई पैसा आ जाए हमारे पास, चाहे हमें आईसीआईसीआई बैंक में काम करके पैसा है, चाहे हमें केनरा बैंक में काम करके पैसा आ जाए, चाहे हमें मारुति में काम करके पैसा आ जाए, रिलायंस में आ जाए, nifty में आ जाए, bank nifty में आ जाए, हम तो भाई अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं। तो आज nifty में हमने ट्रेड करके पैसा बना, बट bank nifty में अपॉर्चुनिटी नहीं मिली। इसके पहले वो अपॉर्चुनिटी मिली थी जब मैं डेली बेसिस पे वीडियो बना रहा था कि भाई रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट हो गया है, पुल बैक मिल चुका है, फॉलिंग वेज है, तब करा था तो पैसा आ गया। आज कुछ था, खास था नहीं bank nifty में, तो आज कुछ किया नहीं, छोड़ देते हैं इसे। अब यहाँ पे क्या करते हैं, हम जाते हैं आपको, हम आपने हमारा पब्लिक चैनल तो देखा ही है, पब्लिक चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें हम काफ़ी रिकमेंडेशंस करते रहते हैं, जैसे बर्जर पेंट बताया था, इसके साथ साथ nifty का थर्टी मिनट का पैटर्न बता दिया था। बाकी हम कुछ स्क्रीनशॉट देते हैं अपने स्टूडेंट्स के जो ट्रेड करके हमारी रिकमेंडेशंस पे ट्रेड करके पैसा बना रहे हैं, तो उनकी भी मैसेजेस हम यहाँ पे क्या करते हैं, करते रहते हैं। अब यहाँ पे जाएंगे अपने प्राइवेट Telegram Channel पे। प्राइवेट Telegram Channel बेसिकली क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारे कोर्स के स्टूडेंट्स को मिलता है, पूरी तरीके से प्राइवेट है। प्राइवेट का मतलब यह है कि इसमें हम बाइंग सेलिंग की कुछ रिकमेंडेशंस भी दे देते हैं। जैसे आज हमने nifty के बारे में बताया था कि भाई लो कैसल से पकड़ लो, खरीद लो उसे, तो ये हम इसमें देते हैं। यानी कि आप पहले हफ्ते में तो अपने कोर्स की फीस भी रिकवर कर लेते हैं, फिर उसके बाद पैसा ही पैसा कमाते रहते हैं। बट यहाँ पे हम टिप्स नहीं देते। टिप्स का मतलब यह है कि आपको हम सीधा नहीं बोलते ये कॉल खरीद लो, ये पुट खरीद लो, ये स्टॉक खरीद लो, ये बेच लो, ये स्टॉप लॉस टारगेट, हम ये नहीं बताते। बताते हैं बट वो एक टाइम बाद बताते हैं। यानी कि आपको हम पहले एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, एजुकेशन जब आपको मिल जाती है तो यहाँ पे हम ज़्यादा से ज़्यादा मैसेजेस करते हैं और फिर कुछ रिकमेंडेशंस देते हैं, कुछ हिंट देते रहते हैं जिससे आपको बेनिफिट होता है। और यहाँ पे भी हमने काफ़ी सारे मैसेजेस किए थे, जैसे कि अगर आप देखेंगे तो एसबीआई कार्ड हमने रिकमेंड करा था आज कि भाई एसबीआई कार्ड में हैमर बना है और लिख दिया था बाय। क्या लिखा था? बाय लिख दिया था कि बाय कर लो उसे। तो इसके बारे में भी मैं आगे बताऊंगा आपको एसबीआई कार्ड के बारे में। बर्जर पेंट रिकमेंड करा था, फिर nifty, फिर आईसीआईसीआई बैंक, फिर इसके साथ साथ रिलायंस, आईसीआईसीआई बैंक के बारे में, और यहाँ पे और bank nifty का जो ट्रेंड लाइन में सपोर्ट ले रहा था उसके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा डिटेल में बताया था। तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। यानी कि आप देखो, आपके पास आप Technical Analysis आपको आ गया, आप हो, आपको Technical Analysis आता है, बट आपको ये नहीं पता यार कौन से स्टॉक में काम करके पैसा बनाऊं। तो यहाँ पे हम सारी रिकमेंडेशंस देते हैं, काफ़ी ज़्यादा रिकमेंडेशंस देते हैं, और रिकमेंडेशन इतनी ज़्यादा आपको हमारी तरफ से मिलती है कि उसमें कुछ बाइंग सेलिंग भी मिल जाता है, ताकि आपके पास ऑप्शन रहे कि मुझे कौन सी जगह पे काम करना है, कौन से स्टॉक में काम करना है। तो काफ़ी हेल्प मिलती है और काफ़ी लोग उससे पैसा बना रहे हैं। जैसे कि अभी किसी ने मैसेज भेजा है, एक स्टूडेंट है हेमंत, हेमंत बुराना जी। अब इन्होंने भी यार देखो जी ग्यारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट किया है। किसमें किया है? यहाँ पे देखेंगे bank nifty में किया है, छः हज़ार कमाए हैं। आईसीआईसीआई बैंक की पुट में इन्हें तेरह सौ रुपये का नुकसान हो गया, और nifty की कॉल और पुट में स्ट्रेटेजी बनाई होगी तो उसमें भी इनको पैसा आया है। तो ग्यारह हज़ार का टोटल प्रॉफिट इनको हुआ है। तो ऐसे स्टूडेंटों को प्रॉफिट होता है। अब कोर्स कितने का है? सात आठ हज़ार का कोर्स है, वह प्रॉफिट डेली ग्यारह बारह पंद्रह हज़ार रुपये के हो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात सीखने को ही मिल रहा है, कोई टिप नहीं ले रहे, अपने अप, अपने बलबूते पे ट्रेड कर रहे हो। तो मैं चाहता हूँ आपको अपने पैरों पे स्टैंड करना। तो ये तो हो गई बात है। अब यहाँ पे मैं एक दो स्टॉक और रिकमेंड कर देता हूँ, जैसे एसबीआई कार्ड। ज़्यादा वक्त नहीं लूंगा मैं आपका, मैं जानता हूँ आपका कब वक्त काफ़ी कीमती है। और यहाँ पे ये देखेंगे हमने आपको कितने पे रिकमेंड करा था एसबीआई कार्ड, अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, चलो दोबारा बता देता हूँ, भूल गए होंगे। आ, ये देखिएगा एसबीआई कार्ड हमने रिकमेंड करा था आपको, आ, कितने पे करा था? आठ सौ तिरसठ रुपये अस्सी पैसे पे करा था, भाई खरीद लेना इसे। और मैसेज क्या किया था? बाय का, नीचे लिख दिया था कि बाय कर लो, अभी बताया था ना आपको बाय कर लो। अब यहाँ पे कितना गया एसबीआई कार्ड एग्जैक्टली देखेंगे एट एट्टी थ्री, आठ सौ तिरासी रुपए, बीस रुपए बढ़ गया, बीस पॉइंट बढ़ गया वहां से। हमने बोला था वहां से बढ़ गया, हम कोई भगवान नहीं है, हम तो भाई हमने Technical Analysis को फॉलो कर रहे हैं। और 863 पे रिकमेंड करा और 883 का हाई भी बन गया, हाई तो ऊपर का बना था बट मैं क्लोजिंग की बात कर रहा हूं। रीजन क्या था? हैमर।
हथौड़ा बन गया था जी इसमें। हैमर क्या होता है क्या नहीं होता इसके बारे में मैं आगे बताने वाला हूं। तो हैमर बना, हैमर के ऊपर बाजार में तेजी आई, तो काफ़ी लोगों के स्क्रीनशॉट आए हैं इसके, मैं बहुत सारे भेजे नहीं है आपको। सबसे ज़्यादा पैसा उन्होंने एसबीआई कार्ड में ट्रेड करके बनाया है। भाई nifty में कोई बहुत बड़ी तेजी आई है? नहीं है। bank nifty में आज के दिन बहुत बड़ी तेजी नहीं है, बट एसबीआई कार्ड में आ गई ना। तो आपको पैसे से मतलब होना चाहिए, पैसा आपको कमा के दे रहे हैं, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और दिवाली वाला वीक है, दिवाली वाली वीक में तो मैंने आपको कमिट कराई है कि मैं डेली बेसिस पे पैसा कमा के दूंगा आपको। और इतना पैसा कमाओगे दिवाली में अच्छी खासी शॉपिंग होगी, बहुत अच्छी दिवाली बनेगी आपकी। तो ये हमने हैमर रिकमेंड करा था, उसमें भी हमारा पैसा बना। अब हैमर क्या होता है क्या नहीं होता, अगर इसको अच्छी तरीके से सीखना चाहते हैं तो दोस्तों अगर आपको भी इस तरीके का Technical Analysis सीखना है तो आप क्या कर सकते हैं, यानी मार्केट के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप बिगनर्स है, बिगनर्स के लिए मैं आपको बता रहा हूँ स्पेशली। तो राइट में एक वीडियो दिख रही होगी, वीडियो में आपको स्पेशली दिख रहा होगा कि हमारी एक प्लेलिस्ट है यूट्यूब पे। यूट्यूब पे हर सैटरडे हम एक वीडियो बनाते हैं, तो वीडियो बनाते हैं तो उसमें क्या होता है कि बिगनर्स को काफ़ी हेल्प मिलती है। बताया उसमें टेक्निकल क्या होता है, ऑप्शन क्या होता है, इसके साथ साथ ह्यूमन साइकोलॉजी कैसे काम करती है मार्केट में, इसके साथ साथ आपको बताया कि स्टॉप लॉस क्या होता है, last Saturday video stop loss की आई थी। इसके साथ साथ हमने काफ़ी सारी 15 टू 16 वीडियोस बनाई हुई है जिससे बिगनर्स को काफ़ी हेल्प मिलती है। तो आपको लिंक आई बटन पे भी इससे पहले मिल गया होगा, उस पर जाके आप क्लिक करिए, हमारी पूरी सीरीज़ देखिए और उस सीरीज़ से आपका ना जो बेसिक है वो काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। बट अगर आप चाहते हैं मेरे को तो एडवांस सीखना है, हाँ बेसिक मुझे आता है थोड़ा बहुत और एडवांस सीखना है, तो एडवांस हम सिखाते हैं। सिखाते कहाँ पे हैं, वो हमारी वेबसाइट है W W W dot chart analysis dot C O dot in, link नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहां पे जाइएगा, विजिट कर लीजिएगा। Technical Analysis का कोर्स है 7999 में, 28 वीडियोस हैं इसमें, 10 आवर्स का कोर्स है। Candlestick chart pattern indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई साइकोलॉजी इसमें सिखाया जाता है। इसमें आपको कहना चाहूंगा दोस्तों कि बेसिकली इसमें uh, क्या सिखाया जाता है, स्टॉक का सिलेक्शन कैसे करते हैं, when to buy, when to sell, stop loss कैसे लगाते हैं, टारगेट कैसे लगाते हैं, ये सारी चीजें हमने इन वीडियोस में सिखाई हुई हैं। अब बात करते हैं सपोर्ट की। सपोर्ट बहुत जरूरी है, बिना सपोर्ट के तो कुछ होगा ही नहीं। तो यहाँ पे प्राइवेट Telegram Channel जिसमें बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन जो मैं बता रहा था थोड़ी देर पहले, इसके साथ साथ एक चीज और प्लान करी है हमने, वो करी है कि अब हम आ, क्या करेंगे, लाइव मार्केट में वेबिनार करेंगे। पहले क्या करते थे, सैटरडे संडे के वेबिनार होते थे, ऑफ मार्केट में फील ही नहीं होता था आपको। अब लाइव मार्केट के वेबिनार्स आपको मिलेंगे वीक में एक बार, ठीक है। इसके साथ साथ कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो नीचे हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, वहां पे भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरी बात होगी आपसे, जो भी डाउट है, कोई भी कोई भी क्वेरी है आपकी तो मेरे से बात कर सकते हैं। क्योंकि काफ़ी लोगों के साथ प्रॉब्लम आ रही है, वो कहते हैं जी मैंने कोर्स ले लिया, इसका ले लिया, उसका ले लिया, बट कनेक्ट ही नहीं हो पाते, बात ही नहीं हो पाती, वो नंबर ही नहीं देते या उनकी टीम कॉल उठाती है, हो ही नहीं पाती मेंटोर से बात। तो भाई नीचे हमारा नंबर है, कॉन्टैक्ट करिए, मैं आपकी कॉल रिसीव करूँगा और अगर कॉल रिसीव नहीं कर पाया तो कॉल बैक आपको जरूर करूँगा, तो सपोर्ट आपको पूरा मिलेगा। साथ साथ ऑप्शन स्ट्रेटजी का कोर्स है जो कि ग्यारह हज़ार का है और इसके साथ साथ सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको टेक्निकल प्लस ऑप्शन का कॉम्बो मिल जाएगा। बट जिन्होंने टेक्निकल किया हुआ है, जो मेरे स्टूडेंट है टेक्निकल वाले, उनसे मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा भाई ऑप्शन भी खरीद लो, ऑप्शन में काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलेगी। आप सीधा कॉल पुट खरीद लेते हैं बट आपको ग्रीक्स की नॉलेज होती नहीं है, तो सब कुछ इसमें सिखाया हुआ है, स्ट्रेटेजी भी बताइए, पे ऑफ भी बताइए, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसको भी सीख लो, थोड़ा पढ़ लो, काम ही आएगी आपके। पैसे कितने, ग्यारह हज़ार रुपये का कोर्स है, एक दो ट्रेड में आपको कमा लेने हैं। तो मेरे हिसाब से तो ये है कि आप ऑप्शन पे भी जाइए, ऑप्शन भी सीखिए, आपके लिए बेटर रहेगा। बाकी जिनका बजट है वो कॉम्बो में चले जाइए, बेटर रहेगा। लाइफ टाइम के लिए वीडियो मिलेगी, आप डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। तो इसके साथ साथ दो ब्रोकर के लिंक और हैं, उसमें मैं अगर आप चाहे तो हमारी सपोर्ट करने के लिए अकाउंट ओपन करा सकते हैं, उसमें भी मैं आपको लाइव वेबिनार दे दूंगा वीक में एक बार, और साथ साथ टेन थाउजेंड की वर्थ की ई बुक्स भी आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों आज मैंने आपको nifty के बारे में बताया, साथ साथ मैंने आपको एसबीआई कार्ड के बारे में बताया। माफ़ी चाहूँगा वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो गई होगी, बट मत भूलिएगा जो मैंने गैप के बारे में पूछा था, जो पैटर्न के बारे में पूछा था मैंने nifty में, वो बताना है आपको, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, और विनर होंगे तो गिफ्ट मिलेगा आपको, एक बंदा चुनूंगा मैं, गिफ्ट मिलेगा आपको, और पूरी वीडियो बना के भेजूंगा कि कौन विनर था, किसको गिफ्ट मिला है। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।